अधिन अधिए अधिन वेलकम टू गायित्री किचन आज अधिन बनाएंगे भुट्टे का किस यह इंदौर का स्पेशल नाश्ता है और खाने में बहुती स्वादिश्ट होता है भुट्टे का केस मुझे बहुत पसंद है क्योंकि जब मैं इन दौर में परती थी तो भुट्टे का केस खाने का एक भी मौका नहीं छोड़ती थी तो आईए जाने इसे कैसे बनाया जाए भुट्टे का किस बनाने के लिए हमें चाहिए 3-4 दूदिया भुट्टे हमारे जो भुट्टे है वो एकदम मुलायम और एकदम ताजा है इसके अलाबा हमें चाहिए आधा चम्मच जीरा आधा चम्मच सर्सो का दाना एक मेडियम साइस का अद्रक जिसे हमने कद्दू कस कर लिया है एक चम्मच चीनी नमक स्वाद अनुसार एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पॉडर एक चौथाई चम्मच हल्दी पॉडर ताजा नारियल जिसे हमने कद्दू कस कर लिया है इसका इस्तमाल हम गार्णिश करने में करेंगे धन्या पत्ता, दो से तीन हरी मिर्च, एक कब दूद और रिफाइन ओईल भुट्टे का किस बनाने के लिए हम इस तरीके से भुट्टे को घिस लेंगे हमने सारे भुट्टे को इस तरीके से घिस लिया है और अब हम भुट्टे का किस बनाएंगे हमने ग्यास पर पैन रग दिया है, हमारा पैन गरम हो गया है और अब हम इसमें तीन चम्मस तेल डालेंगे तेल गरम हो गया है और अब हम इसमें सरसो के दाने डालेंगे और अब हम इसमें जीरा डालेंगे गिसा हुआ अद्रक और इसे ठरा लेंगे हमारे गैस का फ्लेल लो है और अब हम इसमें हल्दी पॉडर डालेंगे और अब हम इसमें घिसा हुआ मकई डालेंगे घिसा हुआ भुट्टा डालने के बाद आप इसे लो फ्लेम पर कंटिनेसली चलाते रहें और अब हम इसे ढख देंगे और दस मिनट तक भुनने देंगे और हर दो मिनट के बाद इसे बीच बीच में चला देंगे 10 मिनट हो चुके हैं और जो हमारा बोटे का केस है वह अच्छी तरीके से भुण चुका है और आप देख सकते हैं इसके दाने बिल्कुल अलग हो चुके हैं और अब हम इसमें स्वाद अनुसा नमक डालेंगे और इसे वापिस से मिला लेंगे और आप मिसमें 14 चम्मच लाल बिर्च पॉडर डालेंगे, और आप मिसमें कटे वे हरें मिर्च दालेंगे, इन सब को अच्छे से मिक्स करने के बाद आप मिसमें एक कप दूट डालेंगे, और इसे अच्छे से मिला लेंगे और अब हम इसे दो मिनट के लिए वापिस से ढख देंगे दो मिनट हो चुके हैं और अब हम ढखकन खोल के देखते हैं और आप देख सकते हैं कि जो हमारा दूद है वो अच्छी तरीके से सूप गया है और हमारा भुट्टे का किस कितना अच्छा बना है और आखरी में हम इसमें एक चम्मत चीनी डालेंगे और इसे अच्छे से मिला ले और आखरी में हम इसमें धन्या पत्ता डालेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे बुट्टे का किस बनके तैयार है और अब हम ग्यास को बंद कर देंगे और इसे एक बाउल में निकाल लेंगे और आकरी में हम इसे घिसे हुए नारियल से गानिश करेंगे तो तैयार है मेरा फेवरेट भुट्टे का किस और मुझे पूरी उमीद है कि आपने भी इसे अगर बना के खा लिया तो ये आपका भी फेवरेट हो जाएगा आप इसे दिन में कभी भी बना के गर्मा गरम खा सकते हैं तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज हमारे चानल को सब्सक्राइब करें लाइक करें कॉमेंट करें और ज़रूर शेयर करें थांक यू